प्रधानमंत्री narendra modi अपने बयालीसवें दौरे पर शनिवार यानी कि आज वाराणसी पहुंचे हैं, जहां उन्होंने इंटरनेशनल स्टेडियम का शिलान्यास किया। उसके बाद भोजपुरी में अपनी स्पीच की शुरुआत की। इसी दौरान प्रधानमंत्री modi के साथ क्रिकेट जगत के कई दिग्गज खिलाड़ी भी वहां मौजूद रहे। प्रधानमंत्री narendra modi अपने लोकसभा क्षेत्र वाराणसी पहुंचे हैं, जहां उन्होंने गंजारी में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम का शिलान्यास किया। आपको बता दें कि एयरपोर्ट से गंजारी में होने वाली जनसभा का रास्ता उन्होंने हेलीकॉप्टर से तय किया, जहां पर वाराणसी एयरपोर्ट पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने pm modi का स्वागत किया। फिर दोनों खुली जीप में लोगों के बीच गए। इसके बाद pm modi ने हर हर महादेव से अपनी स्पीच की शुरुआत की और कहा कि आज मैं एक ऐसे दिन काशी आया हूं जब चंद्रमा के शिव शक्ति पॉइंट पर भारत के पहुंचने का एक महीना पूरा हो रहा है। शिव शक्ति यानी वो स्थान जहां बीते महीने तेईस तारीख को हमारा चंद्रयान लैंड हुआ था। एक शिव शक्ति स्थान चंद्रमा पर है और दूसरा शिव शक्ति का स्थान यहां काशी में है। साथ ही कार्यक्रम के मंच पर पीएम के साथ साथ सचिन तेंदुलकर, कपिल देव, सुनील गावस्कर जैसे क्रिकेट खिलाड़ी भी मौजूद रहे। इस दौरे के दौरान pm modi ने वाराणसी को करोड़ों की सौगात देते हुए अटल आवासीय विद्यालयों का लोकार्पण भी किया। ऐसी ही खबरों में अपडेट रहने के लिए जुड़े रहें Swarmayi Times के साथ। मैं था सिद्धांत त्रिपाठी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को Subscribe करना ना भूलें और लेटेस्ट अपडेट के लिए bell icon को प्रेस करें।